जब भगवान धर्म का आदेश देते हैं वो सबके परम हित के लिए, परम कल्याण के लिए देते हैं। अब इसका पालन कौन कर सकता है? जो शुद्ध श्रद्धा में स्थापित है वही इसका पालन कर सकता है। अभी धीरे धीरे अभी इसके लिए क्या करना है, वर्णाश्रम पद्धति से आएंगे तो अनेक जन्म लगेंगे। आज हम तमोगुण में है, अब तमोगुण के नियम पालन करते रहो, करते रहो, करते रहो, धीरे धीरे रजोगुण, रजोतमो में आएंगे। फिर इसके पालन करते रहो, करते रहो, करते रहो, तो फिर रजोगुण में आएंगे, फिर सत्वगुण में आएंगे, फिर वहां से ब्रह्म का ज्ञान होगा, ठीक है, यानी ब्राह्मण का ज्ञान होगा, उसके बाद फिर भगवत भक्ति प्राप्त होगी। इसे भगवान बोलते हैं, बहुनाम जन्मनाम अंते। श्रील प्रभुपाद ने क्या किया है, चैतन्य महाप्रभु ने क्या किया है, तुरंत इनको माला पकड़ा दो। इसी जन्म में कितने गुण हमारे पार हो जाएंगे, इसी जीवन में हम कृष्ण लोक जाने के लिए योग्य बन जाएंगे। ये सारा अनेक जन्मों का जो स्टेप बाय स्टेप प्रोग्रेस है, है ना, एक चरण से दूसरे चरण पे जाने के जो आ, क्या कहते हैं क्रमशः उन्नति की विधि या मार्ग है, इसको सीधा शॉर्ट सर्किट करके काट पीट के इसी जीवन में परम लक्ष्य पे बिठा दिया है। भगवान कृष्ण भगवत गीता में बार बार बोलते हैं, आप इसी जीवन में मेरे पास आ सकते हो अगर सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रजा करोगे। त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म नैति मामेति सो Arjuna. करेक्ट? त्यक्त्वा देहम मतलब शरीर त्यागने के बाद दूसरा जन्म नहीं होगा, सीधा माम एति सो Arjuna, मेरे पास आओगे। इतना बड़ा बोनस दिया है। सो ये धर्म, सो अभी वास्तव में इस वर्तमान स्थिति में धर्म मतलब सीधा भगवान के आदेश का अनुसरण करना, और वही भगवान अपना आदेश समझाने के लिए चैतन्य महाप्रभु के रूप में अवतरित हुए। जो उनको उपदेश देना था वो तो उन्होंने गीता में ऑलरेडी दे दिया है, करेक्ट? भागवतम में व्यासदेव ने सबको संकलित करके रख दिया है, लेकिन इसे अपने जीवन में अनुसरण कैसे करना है, अपनाना कैसे है, वो पहले थियरी आदेश दिया कि ये सब सुन लो, ऐसा ऐसा करो। सो कलयुग में इतनी भी योग्यता नहीं है, क्योंकि कोई भी शुद्ध श्रद्धा वाला व्यक्ति नहीं है, करेक्ट? कोई भी शुद्ध श्रद्धा वाला व्यक्ति नहीं है। सो अगर इनको पूर्ण रूप से कृष्ण की शरण में लाना है तो इनको तुरंत शुद्ध श्रद्धा देनी पड़ेगी। उसके लिए इनके मन का कलमश मिटाना पड़ेगा। उसके लिए जो सबसे आ, शक्तिशाली अस्त्र है भगवान का वो है हरिनाम। सो सीधा आके उन्होंने हरिनाम पकड़ाया और सिखाया संकीर्तन कैसे करना है, जप कैसे करना है। इस तरह से हम तुरंत तीव्र गति से, जैसे प्रभुपाद बोलते हैं, आप एक एक सीढ़ी चढ़ के ऊपर जाइए या लिफ्ट में बैठ जाइए, लिफ्ट अपने आप ऊपर ले जाती है। सीढ़ी में आपको चढ़ने का प्रयास करना पड़ता है, है ना। लेकिन लिफ्ट में आपको सिर्फ बैठने का प्रयास करना पड़ता है, खड़े रहिए, बैठिए, जो भी कीजिए, बटन दबा दीजिए, बाकी काम लिफ्ट करेगी और तुरंत लेके जाएगी। सो ये हरिनाम ऐसा है, हम पकड़ के रखेंगे हरिनाम को, हरिनाम हमको खींच के ले जाएगा, हमको प्रयत्न करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सो इस तरह से चैतन्य महाप्रभु का मिशन है कि सबको शुद्ध श्रद्धा में बिठाया जाए ताकि वास्तविक धर्म समझ में आ जाए। बाकी लोग धर्म के नाम पे जो भी खुश हो रहे हैं कि हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, वो जो अपनी खुशी में रहेंगे। ये सब सौभाग्यशाली जीव तुरंत भव बंधन को पार करके कृष्ण लोक पहुंच जाएंगे। फिर हम वहां से देखेंगे, देखो अभी भी ये लोग इसी में लगे हैं, इजंट it, हम सीधा पहुंच जाएंगे। ये है वो वरदान। सो श्रीमद् भागवतम, भगवत गीता, प्रभुपाद बोलते हैं ये दो शास्त्र हैं जो इस कलयुग में हमें सीधा यहाँ से कृष्ण लोक ले जाने के लिए दिए हैं भगवान ने।